जैसे ठीक है।
हाँ।
अच्छा उसके बाद एक क्वेश्चन पूछ रहा था किस पे बात हो रही थी?
आ, जो haryana के जो लोग हैं, haryana के यूथ है, वो राजनीतिक तौर पर चार पांच परिवारों का गुलाम है, और क्या haryana आज इस स्टेज पे है कि वो राजनीतिक परिवार अपने किड्स को सेट कर रहे हैं?
विदाउट अ डाउट इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता।
कुछ हो चुके हैं, कुछ कर रहे हैं।
हाँ हाँ। सो haryana के
और मैं उसमें उसमें अगर आप इस तरीके की आप ये देखें कि जस्ट लाइक वो अपनी फैमिली चला रहे हैं, तो मैं उसमें खट्टर साहब को भी इसी तरीके से देखता हूँ कि just because he was quite close to the prime minister, he was elected, और उसके बाद उन्होंने उनको चीफ मिनिस्टर बनाया, क्योंकि उससे पहले तो वो भी शायद कुछ नहीं थे कि कोई चुनाव बढ़, I mean that's your opinion, it's my opinion.
हम्म। नहीं, पर आप एक ये हाँ हाँ तो मैं उसका उसका भी जवाब उसका भी जवाब है, बट ये बात ज़रूर है कि haryana की politics के अंदर ना ऐसा हुआ है कि haryana की जो politics है ना, पॉलिटिकल नेचर है, लगभग डेमोक्रेटिक politics जो है वो लगभग सौ साल पुरानी हो चुकी है अब।
हाँ चलो उस पे आते हैं हम, जो ये परिवारों पे आते हैं।
क्या आपने हाँ, so I tell you how कि लेजिस्लेटर जब जब छोटू राम भी चुनाव लड़ा करते थे तो उनके भी तो वंशज भी आए हैं।
हम्म। सौ साल पुरानी डेमोक्रेटिक politics और ट्वेंटी थ्री के से ट्वेंटी वन। अच्छा हाँ, मैं अब आप वहां से देखो, मैं दो तीन फैमिली तो जिनके नाम नहीं लूंगा, they are quite close to me, वो दो तीन फैमिली तो वो हैं जिन्होंने पहले चुनाव लड़ रखे हैं।
हम्म, तो ऐसा ही है और ये कंसिस्टेंटली चला आ रहा है।
हाँ, और मैंने उनसे भी पूछा तो उन्होंने भी बोला कि ठीक है कि कि ज- अ, जिसके बच्चे काबिल होंगे वो तो आएंगे आगे आगे।
हम्म, तो उनका क्या जवाब उनका क्या जवाब था?
अरे यार ये कैसी बात कर रहे हो आप, काबिल होंगे कि अब आप वो बोले कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर आएगा, आप आप कर काम कर रहे हो तो कल का आपका बच्चा भी इससे फेवर कर सकता है। वो वो एक पर्सनल चीज़ है, पब्लिक लाइफ और पब्लिक को इफेक्ट करने वाली चीज़ें काफ़ी अलग हैं।
हम्म। नहीं तो इसी को तो नेप हाँ, तो इसी को तो वो नेपोटिज्म बोलते हैं, इसी वजह से ही चक्कर चल रहा है।
हाँ ऑब्वियसली हाँ हाँ, haryana अभी नेपोटिज्म का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, epitome of nepotism
so haryana के अंदर पॉलिटिकली ये हो रहा है और इसकी शुरुआत हो गई थी लगभग सौ साल पहले, बट रिसेंटली मैं अगर पोस्ट इंडिपेंडेंस डिस्कस करूँ, मैं पोस्ट 1966 करूँ तो ये कंसिस्टेंटली है।
इन politics. हाँ। हम्म
बड़े सारी फैमिलीज़ हैं, इनफैक्ट फैमिलीज़ हैं जो इस वक्त ट्राई कर रहे हैं कि अगले मुख्यमंत्री बन जाए उनके परिवार से। वो इस बात में बड़ा प्राउडली बोलते हैं कि हमारा परिवार गांधी परिवार से कितना क्लोजली जुड़ा हुआ था कि आज से नहीं, हम पता नहीं हम सौ सौ साल पुराने हमारी रिश्तेदारी रही है उस परिवार से, हमने कभी कांग्रेस को नहीं छोड़ा।
हम्म।
तो इस तरह के लोग हैं। सेम वेज आपके पास दूसरा परिवार हो गया जो उस वाली बेल्ट का है, hisar से ऊपर वाली बेल्ट का है, वो परिवार है बड़े कॉन्फिडेंटली बोलता है कि भाई हमने तो कंसिस्टेंटली haryana के लिए काम किया। haryana के लिए काम किया, दिखाना ज़रा क्या किया haryana के लिए। आप फैक्ट्स और डेटा अगर देखेंगे नहीं, फैक्ट्स क्योंकि हाँ तो
वो अब उस पर नहीं जाएंगे हम कि मतलब वो फिर एक अलग डिबेट है कि उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया। हम एक एक लार्जर डिबेट पे जाते हैं कि क्या आज का यूथ haryana का इन चार पांच परिवारों का गुलाम है।
हम्म
हम ये डिस्कस करेंगे तो फिर वो लंबी डिबेट है कि किसने क्या किया क्या नहीं किया, वो सबको पता है, आपको भी पता है, मेरे को भी पता है, देखने वालों को भी पता है।
हम्म हम्म हम्म
आज का इसका सॉल्यूशन क्या है?
इसका सोल्यूशन ये है कि सबसे पहले तो जो नेक्स्ट जनरेशन जो यूथ आ रही है वो अपने आप को एजुकेट करे, एक्सपोजर लेकर आए, वो इस बात में हाँ पॉलिटिकली भी एजुकेट करे और इस बात का भी एक्सपोजर लेकर आए कि भाई सारी दुनिया सिर्फ सरकारी नौकरियों पे नहीं सिमटती, या सरकारी या कोई चार पाँच एवेन्यूज ही नहीं है आपके पास लड़ने के।
हम्म। पॉलिटिकली एजुकेट करे। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
फिर आपको इस बात के लिए झगड़ना स्टार्ट करना पड़ रहा है, वो जुझारू जो आपकी पिछली जनरेशन बोला करते थे ना कि आपको भी सड़कों पे उतर कर हिम्मत होनी चाहिए समझने के लिए चीज़ें कि भाई क्या चेंजेस हैं, क्या करंट्स बन रहे हैं, क्या इकोनॉमिकली क्या अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं, एजुकेशन के बारे में क्या सुधार किया जा सकता है।
हम्म।
लोगों को नेक्स्ट जनरेशन को एक्टिव होना पड़ेगा समझने के लिए, क्योंकि ये राज्य आपका ही है, आपको सुधारना करना पड़ेगा। वो कौन सी रंग दे बसंती के अंदर एक डायलॉग था ना कि समथिंग ऑन द लाइंस कि भाई मतलब देश अपना है, हाँ हाँ खुद आ गए।
हाँ, हाँ, आप जिम्मेदारी उठाइए, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो खुद आगे आइए, फिर चेंज करिए, वो ठीक है।
सो वो करना पड़ेगा haryana की नेक्स्ट जनरेशन को, haryana के यूथ को।
अच्छा। हम्म।
अभी वो बने हुए हैं विदाउट अ डाउट गुलाम बने हुए हैं, क्योंकि क्या हो रहा है, एक तरफ तो आप देख लो सरकारी नौकरी के अंदर फंसे हुए हैं, उस तंत्र के अंदर फंसे हुए हैं, उसके अलावा किसी के पास बड़े सारे एवेन्यूज ये ढूंढ नहीं रहे क्योंकि एक्सपोजर कम है।
हम्म। हम्म।
तो बिना कुछ कहे बिना कुछ सोचे समझे कुछ पॉलिटिशियंस के पीछे पड़ जाते हैं, लग जाते हैं कि भाई जब ये सत्ता में आएंगे, जब ये पावर में आएंगे तो इनके थ्रू हमें कुछ शायद मिल जाए, क्योंकि ये मोडस ऑपरेंडी रहा हुआ है पहले, ऐसा हुआ है लोगों के पास जो लोग काफ़ी साल से किसी एक परिवार के साथ लगे हुए थे उसको टिकट दे दी, काफ़ी टाइम से एक परिवार के साथ मेंबर बना दिया कहीं का।
सभी पॉलिटिकल पार्टीज ने किया है।
सो सो ये चीज़ें, ये माइंड सेट इतना ज़्यादा हो गया। जैसे लड़के की बात बताई ना जो असिस्टेंट प्रोफेसर बना, मुझे याद है कि मेरा एक उससे इंटरव्यू से पहले उसका एक डिस्कशन हो रहा था, वो ये कह रहा था कि राजन तुम्हें पता तो है haryana का कि कहाँ मेरा तो कोई जैक वैक तो है नहीं, तो और ना कोई जान पहचान, तो मेरा कैसे ही कुछ होगा, क्योंकि ये माइंडसेट ये इतना ज़्यादा इनग्रेन करा हुआ था ना लोगों के दिमाग में, ये बदलाव आना शुरू हुआ है। और ये बदलाव आपको अगर पूरे ओवरऑल आ गया haryana के अंदर, जिसके haryana ने, haryana के यंग जनरेशन ने ये सोचना स्टार्ट कर दिया ना कि ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ ये तीन चार परिवारों पर डिपेंडेंट हो, चाहे आप पॉलिटिकली देखो, चाहे आप इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ देखो, चाहे आप समाज के लिए कुछ करना चाहो, आप किसी पे डिपेंडेंट ना रहो, अपनी आवाज़ खुद बंद करेंगे और सक्सेसफुल होंगे। और इसके एग्जाम्पल्स आपको बहुत देखने को मिलते हैं, आप आस पास देखेंगे, चाहे गुड़गांव के अंदर हम्म।
हम्म। चलो कुछ अब तो आगे बात करते हैं। अभी ये संगत का भी असर होता है, जिसके साथ आप काम करते हो उसके साथ आप विचार भी मेल करने लगते हैं, तो ये भी होता है। अ, अच्छा, वो बच्चों आप बता रहे थे पॉलिटिकल बच्चे, उन पे क्या राय है आपकी?
कि जो नेपो चिल्ड्रंस, नेपो चिल्ड्रन
हाँ, आई मीन कई कई फैमिलीज के,
कई फैमिलीज़ के हैं, सभी फैमिलीज़ के हैं, और
मेरे को वो बच्चे कई तो ऐसे लगते हैं जैसे पढ़े लिखे भी नहीं है।
हाँ तो कई पढ़े लिखे नहीं भी हैं और
हम्म। नहीं भी नहीं है, भी मत जोड़ो उसमें।
<laughs> नहीं है।
<laughs> हाँ।
हाँ तो नहीं, पर वो इस बात का प्राउड भी फील करते हैं ना कि भाई उनकी प्रीवियस जनरेशन्स बहुत पढ़ी लिखी थी, वो भी पढ़ी लिखी नहीं थी, कि उन्होंने उन्होंने
अ, तो फिर वो उसका आगे भी क्या प्राउड करते हैं कि इस देश इस प्रदेश के लोग भी पढ़े लिखे नहीं थे।
हाँ सो अब haryana वालों को हाँ।
<laughs> वो ये भी कहते हैं कि हम भी अनपढ़ और हमारे वोटर भी अनपढ़।
तो अब haryana वालों को ये समझना ज़रूरी है कि क्यों है क्यों है ऐसा कि रिपीटेडली जानते हुए, ठीक है, कि भाई इनको वोट किया भट्टा बैठा, इनको वोट किया भट्टा बैठा, फिर क्यों होता है कि भाई उन्नीस में चुनाव हो जाए कि फिर वापस वहीं पे वोट डालना, क्यों है ये ऐसा?
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
इस माइंडसेट से निकलने के लिए haryanviyouth के अंदर एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि ये कुछ भी कर सकते हैं, ये आगे बढ़ सकते हैं, उन पर डिपेंडेंसी ज़रूरी नहीं है। और ये है जो नेक्स्ट चैलेंज है haryana के पास बहुत क्रिटिकल, कि haryana के अंदर एक सेंस ऑफ प्राइड और एक सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस आए, और वो सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस आपको एजुकेशन एक्सपोजर तो मिनिमम लाएगा ही, वो तो चाहिए ही चाहिए। Those are bare minimal right now.